आज हम बात करेंगे कि मेरी कंसिस्टेंसी नहीं बन पा रही है, है ना। देखो, सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम एक एस्पिरेंट फेस करता है या फिर कोई भी पर्सन जो कि चाहे वो स्कूल में हो, कॉलेज में हो या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहा है, कि मेरी कंसिस्टेंसी नहीं बन पा रही है। पढ़ना मैं चाहता हूँ, मेहनत भी करना चाहता हूँ, सब कुछ मुझे पता भी है, लेकिन मैं रेगुलर नहीं हूँ। तो मैं ऐसा क्या करूँ जिससे मैं रेगुलर रह सकूँ? अब देखो यार, इसका ना एक लाइन में आंसर नहीं है, इसको थोड़ा समझना पड़ेगा और मेरे साथ आपको भी थोड़ा सा एक्टिवली पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो आप अपने साथ पेन पेपर रख सकते हैं, जो चीज़ें मैं बोलूँ उनको लिख सकते हो और वीडियो के बाद जो मैं आपको बताऊंगा उन पर काम करना। देखो यार, हम कंसिस्टेंट नहीं है तो इसको ऐसा समझिए कि सिंपल सी बात है, मैं डेली बेस पे पढ़ नहीं पा रहा हूँ, right, I am not regular. आज पढ़ाई हो रही है, कल पढ़ाई नहीं हो रही है, परसों हो रही है। अब इसके बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, ठीक है। ये हो सकता है कि अभी आप प्रिपरेशन कर रहे थे, बीच में आप बीमार पड़ गए तो आपका गैप आ गया, तो जो हेल्थ इश्यूज हैं उनको साइड रख देते हैं because उसमें हम ज़्यादा कुछ कर नहीं सकते और हेल्थ is very important. लेकिन अपार्ट फ्रॉम that और भी बहुत रीजंस हो सकते हैं। एक ये हो सकता है कि भाई आपका फोकस नहीं बन रहा है, आप पढ़ने बैठ रहे हैं, आप फोकस नहीं कर पा रहे हो, you are you know getting distracted. सबसे पहले इसको लिखिए, अगर पहले ये, ये एक रीज़न हो सकता है तो इसको आप लिखो कि क्या ऐसा कोई रीज़न है या ऐसी कोई वजह या ऐसी कोई चीज़ जो मुझे डिस्ट्रैक्ट कर रही है, या फिर जब मैं पढ़ता हूँ तो पढ़ते वक्त ऐसे कौन से ख्याल आते हैं, आप उसको लिख दो, ठीक है। यहाँ से आपको पहला रीज़न मिल जाएगा। दूसरी बात आती है, ऐसा भी हो सकता है कि जैसे कई लोग होते हैं ना कि भाई जॉइंट फैमिली है, बड़ी फैमिली है, फैमिली फंक्शंस ज़्यादा हो रहे हैं, दोस्त लोग कईयों के ज़्यादा होते हैं, टूर ट्रैवल बहुत हो रहा है, घूमना फिरना बहुत हो रहा है। तो क्या ऐसा हो रहा है आप पढ़ने बैठ रहे हो तो कहीं आप चले गए घूमने, या कभी फैमिली का प्लानिंग हो गई, या कोई फैमिली फंक्शन हो गया, या ऐसा भी एक रीज़न हो सकता है, तो आप इसको भी नोट डाउन कर सकते हो, ठीक है। तो इन शॉर्ट कहने का मतलब ये है कि जो कंसिस्टेंसी हमारी बिगड़ती है, एक तो दो फैक्टर्स होते हैं, इंटरनल और एक्सटर्नल। खुद से भी हो सकता है कि भाई मैं फोकस नहीं कर पा रहा हूँ, पढ़ने बैठा तो वो इंस्टाग्राम की रील याद आ गई, है ना। ऐसा भी तो होता है कि अभी जस्ट इंस्टाग्राम आपने देखा, रील्स देखी और पढ़ने बैठ गए। तो भाई अभी जब इंस्टाग्राम आधे घंटे देख के आप पढ़ने बैठे हो तो कैसे फोकस कर पाओगे? दिमाग में तो वही चलेगा ना कि यार क्या मज़ा आ गया यार, क्या प्रैंक बनाता है यार, ओहो क्या मिमिक्री करता है वो, वही चलेगा। तो this is the biggest reason. Second, external हो सकता है कि भाई ठीक है, आपकी तरफ से कोई दिक्कत नहीं है, आप मस्त बंदे हो, बढ़िया से फोकस कर रहे हो, लेकिन अब फिर बाहर की तरफ से प्रॉब्लम आ गई, यार यार कल फंक्शन है जाना पड़ेगा, या दोस्त ने बोल दिया, तो एक ये रीज़न होता है। और तीसरा जो सबसे बड़ा रीज़न होता है, ना इंटरनल ना एक्सटर्नल, वो होता है मेंटल। मेंटल मतलब जिसमें कि आपका टारगेट सेट नहीं है, शेड्यूल ही नहीं फिक्स है भाई। अब आपको पता ही नहीं है मैं करना क्या है, मुझे आईएएस तो बनना है, मुझे यूपीएससी का एग्जाम भी निकालना है, लेकिन क्लैरिटी नहीं है भाई मैं करूँ क्या, मतलब समझ में नहीं आ रहा यार कहाँ से स्टार्ट करूँ। तो इसके लिए तो भाई देखो, ये जो तीसरी चीज़ कैटेगरी है, इसके लिए आपको सबसे पहले तो यही फाइनलाइज करना है कि भाई मेरा एग्जाम कब है, फाइव में है, ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स में है, उसके अकॉर्डिंगली मैंने जो स्ट्रेटजी बनाई है आप उसको फॉलो करिए, आप वो वीडियो देखो अच्छे से और उसको फॉलो करो, that's it, ठीक है। तो ये आपकी जो प्रॉब्लम है रिजॉल्व हो जाएगी। क्योंकि देखो रूटीन होना बहुत ज़रूरी है, है ना, कि आपको पता होना चाहिए कि भाई आज मैंने क्या पढ़ना है, अगले एक हफ्ते क्या पढ़ना है, अगले एक महीने क्या पढ़ना है, मेरा, मेरे टारगेट्स क्या हैं। जब आपका टारगेट सेट होंगे, आपका रूटीन एकदम फर्स्ट क्लास है, आपको पता है सोने उठने का टाइम क्या है, खाने का टाइम क्या है, ये मी टाइम है मेरा जिसमें अपने आप को टाइम दूंगा, ये मेरा फिटनेस का टाइम है और बाकी मेरा पढ़ाई का टाइम है, तो एवरीथिंग is sorted out. लेकिन जो पहले दो रीजंस हैं इन पे आपको काम करना पड़ेगा। आपने देखा कि यार ये चीज़ें मुझे परेशान कर रही हैं, है ना यार, ये जैसे यूट्यूब शॉर्ट्स हो गए, इंस्टाग्राम रील्स हो गए, ये डिस्ट्रैक्ट कर रही है मेरे को, उन चीज़ को लिमिट करो। या तो पढ़ने से पहले बिल्कुल मत खोलो, पढ़ने के बीच में बिल्कुल मत खोलो, एक टाइम सेट कर दो पूरे दिन भर में कि अगर मुझे सोशल मीडिया चलाना भी है तो ये टाइम है, बस इसी टाइम पे मैं सोशल मीडिया खोलूँगा, बाकी टाइम अपनी पढ़ाई करूँगा। तो एक सॉल्यूशन ये है। दूसरा जो एक्सटर्नल फैक्टर्स है, देखो यार यहाँ पर ना आपको क्लियरली सबको बताना पड़ेगा। अगर सबको नहीं भी बता पाते, बहुत से होता है ना कि मैं सबको नहीं बता सकता, मैं UPSC प्रिपरेशन कर रहा हूँ, है ना, बहुतों का ऐसा भी कंसर्न रहता है, तो आप अपनी प्रायोरिटी सेट करो ना कि भाई मेरे को पढ़ना है, मेरे कॉलेज के एग्जाम्स हैं, या फिर मेरे को गवर्नमेंट एग्जाम देना है, या मेरे को अपना करियर बनाना है भाई, है ना। पार्टी तो होती रहेंगी साल भर में, एक बार करियर बन जाएगा तो फिर हम ही देंगे सबको पार्टी। इतना तो आपको अपने करियर के प्रति थोड़ा सा you know strict होना पड़ेगा। अब आप सोचोगे नहीं वो बुरा मान जाएगा, तो भाई फिर वो बुरा मान जाएगा, लेकिन जब एग्जाम नहीं निकलेगा तो फिर आप बुरा मानोगे फिर ज़िंदगी भर अपने लिए। तो ये आपको ये डिसाइड करना है कि दूसरा बुरा माने वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या मेरा करियर इंपॉर्टेंट है, this you have to decide. तो देखो लाइफ में हर डिसीजन लेने पड़ेंगे, है ना। जब मैं अपनी बात करूँ, जब मैंने स्टार्ट किया था यूट्यूब चैनल 2021 में, अगस्त, हाँ 2021, 2022 और 2023, अभी तो 4 आ गया है। मैं आपको बताऊं पहले दो साल मैं कहीं नहीं गया, मैं कमरे में ही था। आप मेरा इंस्टाग्राम खोल के देख लो, आप मेरा यूट्यूब चैनल खोल के देख लो, आपको बाहर की पिक्चर दिखेंगी नहीं। इंस्टाग्राम में तो अभी रिसेंटली दिखेंगी, अंदर ही था मैं, कमरे में ही सब कुछ होता था, फोटो, वीडियो, सेल्फीज, पोस्ट, सब कुछ अंदर ही होता था। मैं गया ही नहीं बाहर। ऐसा नहीं कि मन नहीं किया घूमने का, अभी मान लीजिए कि अभी भी मैं नहीं जा पाता हूँ, है ना। मन तो करता है, रिसोर्सेज भी हैं, बस थोड़ा सा कमिटमेंट्स हैं जिनको पूरा करना है। टाइम निकालने के लिए क्या है, मैं एक हफ्ते की छुट्टी ले लूँ, that's not a big deal for me, है ना। The point is कि इम्पॉर्टेंट क्या है वो यहाँ पे मैटर करता है, ठीक है, कि मेरे लिए मेरा करियर इंपॉर्टेंट है, जो मुझे लाइफ में कुछ करना है पाना है वो इम्पॉर्टेंट है, या फिर फेक लोगों की खुशी, है ना, समझ रहे हैं? तो इस पे आपको काम करना है। You have to work on your internal factors, you have to work on your external factors यानी कि सराउंडिंग्स। और तीसरा है मन को एकदम क्लियर रखना है कि भाई एग्ज़ाम निकालना है, एक साल है मेरे पास, and this is what I have to do. If I want to become an officer तो I have to make certain choices, I have to make some sacrifices and I have to come out of my comfort zone, as simple as that. तब जाके कुछ बात बनेगी, वरना तो यार देखो पाँच लाख लोग हर साल एग्जाम देते हैं, तो आप भी भीड़ का हिस्सा बन सकते हो, क्योंकि उन पाँच लाख लोगों में से बहुत सारे लोग ग्रांटेड लेते हैं एग्जाम को फॉर श्योर। ठीक है, मैं अगर अपनी बात करूं तो पिछले तीन चार सालों में पाँच हज़ार से ज़्यादा एस्पिरेंट के साथ मैंने पर्सनली इंटरेक्ट किया है, बात में, मतलब समझ रहे हो, कॉल पे लाइक that या बात पे, वैसे टेक्स्ट में तो बहुत सारे हैं। तो उन पाँच हज़ार में से मैं सच बता रहा हूँ, कोई हार्ड फीलिंग्स नहीं है यहाँ पे, बट बहुत कम, बहुत कम ऐसे लगे जिनके अंदर जुनून है कि भाई ये एग्ज़ाम निकालना है। एक होता है कि यार ठीक है, मेहनत करी नहीं निकला, वो अलग चीज़ है। एक होता है यार मेरे पास टाइम नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है, आ, समझ में आता है। लेकिन अगर सब कुछ है हमारे पास कि टाइम भी है, रिसोर्सेज भी हैं, फैमिली सपोर्ट भी है, उसके बाद भी if I am not you know do putting that efforts, तो फिर गलती किसकी है? आज के डेट में एस्पिरेंट इतना you know अपने आप को कमज़ोर कर चुके हैं कि हर चीज़ के लिए उनको गाइडेंस चाहिए, हर चीज़ के लिए वीडियोस चाहिए, है ना। एक टाइम होता था आज से चार पाँच साल पहले जहाँ पर एस्पिरेंट्स जो जिन्होंने एग्जाम निकाले हैं, थोड़ा बहुत उन्होंने समझा चीज़ों को एंड वो सारी चीज़ें खुद से करें। लेकिन आज की डेट में यार देखो, आप खुद ही देखो, एक एस्पिरेंट को न्यूज़पेपर नोट्स भी चाहिए, न्यूज़पेपर नोट्स के वीडियोज़ भी चाहिए, मंथली मैगजीन उनके वीडियोज़ चाहिए, प्लानिंग कैसे करूं इसके वीडियोस चाहिए, स्ट्रैटेजी के वीडियोस चाहिए, आंसर राइटिंग, पीवाईक्यूज़, है ना। इनफैक्ट टाइम मैनेजमेंट अपना कैसे करूं उसके लिए भी वीडियोस चाहिए। हम इतना अपने आप को कमज़ोर कर देंगे भाई, हम प्रिपरेशन कर रहे हैं एक ऑफिसर बनने की, समझ रहे हो, जिस सिटी में आप हो वहाँ का डीएम बनने की, तो भाई अगर इतनी बड़ी पोस्ट पे आपको जाना है, इतना बड़ा इंसान बनना है, तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा अपने भी पे आपको काम करना पड़ेगा, है ना। तो देखो मैं तो टू, टू the point ही यहाँ पे बातें बोलूँगा। एग्ज़ाम निकालना है, इम्पॉसिबल नहीं है, बिल्कुल पॉसिबल है, but only for those who are going to work very hard, ठीक है। वरना ये प्रिपरेशन ऐसी है कि भाई तीन चार साल भी कम पड़ जाएंगे अगर हम इसको लाइटली लेंगे, ठीक है। तो that's all from my side, I hope चीज़ें क्लियर होंगी और पसंद आएगा। और एक अपडेट देना चाहूँगा, देखिए पिछले दो तीन महीने पहले, I think दो तीन महीने पहले ही हमने अपना एडमिशन बंद कर दिया था, और आप में से काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स हैं जो ट्वेंटी सिक्स या ट्वेंटी सेवन अटैम्प्ट देंगे, उनको नहीं पता था कि इस साल जो मैंने बैच लॉन्च किया वो लास्ट बैच है, यानी कि नेक्स्ट ईयर से I won't be launching new batches. थोड़ा सा वो हेल्थ में you know एक प्रॉब्लम क्रिएट कर देता है, अब उतनी हेल्थ ठीक नहीं रहती है, तो थोड़ा सा I need to focus on myself too. तो बट ये था कि लास्ट बैच था, that is why मैंने सोचा कि अब दो तीन महीने के लिए मैं एक्सटेंड कर रहा हूँ बैच को। Again we are going to open it. तो आप हमारी वेबसाइट पे जा सकते हैं, वहाँ पे जो व्हाट्सएप नंबर है वहाँ पे आप मैं, मतलब मैसेज कर दीजिए और टीम आपको कांटेक्ट कर लेगी एंड आगे जो भी चीज़ें होंगी they will explain, ठीक है। बाकी आने वाले टाइम में videos I be you know creating to give you updates. बाकी ऐसी video I will be posting. I hope पसंद आया होगा। वीडियो एंड तक देखा है तो एक हार्ट ज़रूर दीजिएगा, और बाकी अगर कुछ सजेशन है फॉर द अपकमिंग वीडियोस तो you can also post that. Thank you so much, have a good day, see you.